प्रज्ञाशील करुणा Tathagat Buddha का मानवतावादी संदेश। शिक्षित बनो, संघर्ष करो, संगठित रहो, डॉक्टर Babasaheb Ambedkar का क्रांतिकारी विचार। UCN Buddha की अनोखी पहल, एक कदम Prabuddha Bharat की ओर ले जाने के लिए होगा महामानव डॉक्टर Babasaheb Ambedkar लिखित Buddha और उनका धम्म इस महानतम ग्रंथ का विश्लेषण। Bhadant Dhammasarathi के साथ जानेंगे SAMYAK VICHAR।
नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा संबुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा संबुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा संबुद्धस्स। विश्व के पहले वैज्ञानिक सर्वश्रेष्ठ महामानव Tathagat Buddha, चक्रवर्ती सम्राट अशोक, विश्व के ज्ञान के प्रतीक बोधिसत्व, संविधान के निर्माता, Buddha And Dhamma ग्रंथा के निर्माता महामानव डॉक्टर Babasaheb Ambedkar, माता रमाई, सभी महामानवों को मैं अभिवादन करता हूँ। UCN Buddha देखने वाले सभी श्रावक संघ, सभी को नमो बुद्धाय, जय भीम। जब सिद्धार्थ गौतम को जो दंड था वो पारित हो गया, उनको देश से निकाल जाना था और वो स्वयं तैयार हो गए कि मैं पारिवारिक, परिव्राजक बन करके मैं इस देश को छोड़ दूंगा। तो ये बात जो संघ की बात है पूरे राज्य में फैल गई। और जब वो राजमहल में पहुंचे तो गौतम ने देखा उनके माता-पिता रो रहे थे, शुद्धोधन ने कहा कि हम युद्ध की तो बुराई की चर्चा तो कर रहे थे, लेकिन मैंने यह कभी नहीं सोचा कि तुम इस सीमा तक चले जाओगे। Length. Shuddhodan said, we are talking about the evil war, but I never thought that you would, you would go to such length. इतना इस सीमा तक जाओगे ये नहीं सोचा था। फिर सिद्धार्थ ने उत्तर दिया, जवाब दिया, मैं भी नहीं सोचता था कि स्थिति ऐसे मोड़ ले लेंगे। मैं आशा कर रहा था कि मैं अपने तर्कों से शांति हेतु शाक्य का मन जीत लूंगा। Siddhartha replied that I too not think thing not think things would be take such a turn. I was hoping that I would be able to win over the Shakyas to be cause of peace by my argument. तो सिद्धार्थ ने उत्तर दिया कि मैं भी नहीं, मैंने भी ये नहीं सोचा कि ये जो वाद है, छोटा सा वाद था पानी के बंटवारे का, वो यहाँ तक पहुंचेगा और मुझे इसके बारे में सजा तक मिलेंगी, दंडित किया जाएगा, इतनी बड़ी परिस्थिति निर्माण होगी, इस बारे में मैंने कभी सोचा नहीं था। पिताजी को बताते हैं वो, और वो कहते हैं कि मैंने बहुत तर्क दिया, उन्होंने काफी तर्क दिया कि आपस में, जैसे आपस में हम झगड़ा करेंगे, युद्ध करेंगे तो हमारी दोनों की स्वतंत्रता कम होगी और तीसरा कोई तो भी हमारे ऊपर राज करेगा। ऐसे सिद्धार्थ ने अनेक तर्क दिए युद्ध की भूमिका रोकने के लिए और दोनों में समझौता हो इस बारे में उन्हें अनेक तर्क दिए। लेकिन इतने तर्क अच्छे थे, सिद्धार्थ ने इतने तर्क दिए, इतने अच्छे प्रस्ताव रखा, लेकिन इतना अच्छा प्रस्ताव होने के बावजूद भी जो लोगों के कल्याण के लिए था, लोगों के हित के लिए था, इतना सब होने के बावजूद भी सिद्धार्थ का विचार, सिद्धार्थ का प्रस्ताव ये अल्पमत में क्यों रहा और सेनापति का युद्ध का प्रस्ताव ये बहुमत में क्यों हुआ, इस बारे में हमें विस्तार से चर्चा करना है। Babasaheb Ambedkar जी ने the Buddha And Dhamma में ये पेज नंबर 30 और पैराग्राफ नंबर 5, इस पर एक बहुत ही सॉल्यूशन यानी उसका मेन कारण, इसका मुख्य कारण क्या है, इस बारे में बाबा साहब ने the Buddha And His Dhamma में दिया है। जब हम Buddha And Dhamma कई बार पढ़ चुके हमने, हर अभी वर्षावास आने वाला है, हर वर्षावास में हम the Buddha And His Dhamma या फिर मराठी का बुद्धा आणि त्यांचा धर्म, बुद्ध और उनका धम्म, ये पढ़ते हैं। हर वर्षावास में, हर विहार में, कम से कम Nagpur में तो भी पढ़ा जाता है। लेकिन पढ़ते समय हम उस बाबा साहब के विजन को छोड़ देते हैं। यहाँ पर हम अपनी विजन लगाते हैं, मुझे क्या लगता है, लेकिन इसके बारे में हम सोचते नहीं कि Babasaheb Ambedkar हमें इस प्रसंग से, इस प्रसंग से हमें क्या मार्गदर्शन करना चाहते हैं, हमें क्या ब-, बताना चाहते हैं। बाबा साहब ने ये क्यों प्रसंग रखा इसमें, इसके पीछे बाबा साहब की क्या विजन है, इस बारे में हम सोचते नहीं। तो वहाँ पे बाबा साहब के विजन के बदले हम अपनी विजन लगाते हैं, मुझे क्या लगता है। इसलिए किताब तो एक है, लेकिन किताब को पढ़ाने वाले अनेक लोग हैं और हने, हर एक इंसान अपनी अपनी विजन लेकर के अपने अपने विचारों को वहाँ पर घुसपैठ करके बताने की कोशिश करता है। इंग्लिश के हर एक शब्द को हर एक आदमी अपने अपने तरीके से उसका मतलब निकालता है। इसलिए आज तक इस किताब के बारे में भी एकरूपता नहीं बन पाई। इसलिए हमें बाबा साहब का ग्रंथ है, बाबा साहब का लिखित ग्रंथ है और Babasaheb Ambedkar ज्ञान के, ज्ञान के प्रतीक है, वो भी विश्व के प्रतीक है। हम बाबा साहब के सामने कुछ भी नहीं है। Babasaheb Ambedkar के ज्ञान के बारे में, ज्ञान के सामने एक तो महासूर्य है Babasaheb Ambedkar. हम उनके ज्ञान के सामने हमारा ज्ञान कुछ भी नहीं, फिर भी कुछ लोग Babasaheb Ambedkar ने ऐसा लिखा, ऐसा नहीं लिखना चाहिए था, ऐसा नहीं करना चाहिए था। अरे तुम्हारा ज्ञान कहाँ है और बाबा साहब का ज्ञान कहाँ है? ये सारी बातें आज भारत में हो रही है, इसलिए हमारा समाज इकट्ठा नहीं हो पा रहा है, क्योंकि विचारों को ही हम समझ नहीं पा रहे। और मूलतः जो विश्व के विश्व रत्न है, जो विश्व के ज्ञान के ज्ञान के प्रतीक है Babasaheb Ambedkar, इतने बड़े इंसान के प्रति हमारे मन में श्रद्धा भाव नहीं है। ऊपरी तौर से हम जय भीम करेंगे, ऊपरी तौर से ये बाबा साहब का फोटो लगाएंगे, तस्वीर लगाएंगे, स्टैचू लगाएंगे, सब लगाएंगे, लेकिन बाबा साहब के मूल विचार क्या है, बाबा साहब के मूल विचार क्या है और हमें मूल विचारों पे कैसा चलना है। हम पुतले और स्टैचू और ये बस पूजा कर्मकांडों में लगे हैं, लेकिन बाबा साहब की मूल धारणा क्या है, इस बारे में हमें चिंतन करने की आवश्यकता है, इस बारे में सोचने की आवश्यकता है। तो ये पांचवें पैराग्राफ में जो पेज नंबर 30 और पैराग्राफ नंबर 5, इसमें Babasaheb Ambedkar लिखते हैं, Unfortunately our military officers had so worked, worked up the feeling of the men that my argument failed to have any effect on them. देखो, Babasaheb Ambedkar कहते हैं कि बड़े खेद की बात है, बड़े दुर्दैव की बात है, खेद की बात है कि जो सेनापति था, सेनापति ने सैनिक अधिक, अधिकारी लोगों को इतना उत्तेजित कर दिया कि मेरे तर्क उन पर कोई भी प्रभाव डालने में सफल नहीं हुए। इस पे हमें एक-एक शब्द पर चिंतन करने की आवश्यकता है, एक-एक शब्द को पकड़ने की आवश्यकता है कि military officer had so work up the feeling of the men. देखो, मनुष्य की जो भावना है, भावनाओं को उन्होंने इतना उत्तेजित किया, उसके ऊपर, भावनाओं के ऊपर काम किया।
जो आज हो रहा है भारत में, आज हो रहा है कि इंसान के काम के ऊपर किसी का ख्याल नहीं, बेरोजगारी है, लोगों को ठीक से अनाज नहीं मिल रहा है, लोग भूखे हैं, गरीबी बढ़ रही है, शिक्षा क्षेत्र में अमीरों को शिक्षा मिल रही, गरीबों को शिक्षा नहीं मिल रही, ये सारे प्रश्न हैं। इस प्रश्न को सबने बाजू रखा है। जो हमारे जीवन जीने के आवश्यक सोर्सेस है, जो हमारे जीवन जीने के जो आवश्यक संसाधन है, उसके तरफ कोई नहीं देख रहा है। जीवनावश्यक जो बातें हैं इसके तरफ कोई देख रहा नहीं। आज भारत में ऐसी परिस्थिति बनाई जा रही है कि लोगों के भावनाओं से खिलवाड़ किया जा रहा है, लोगों के भावनाओं को इतना उत्तेजित किया जा रहा है। ये इतिहास हमने पढ़ा नहीं होगा, लेकिन जो भी षड्यंत्र कर रहा है इस तरीका, उसने ये the Buddha and his Dhamma अवश्य पढ़ा और ये पैराग्राफ अवश्य पढ़ा, पढ़ा उन्होंने। और ऐसी बात हो सकती है, ये Babasaheb Ambedkar ने हमें 1956 को एक लिख दी। 1956 को, सत्तावन को जैसा ये किताब प्रिंट हुआ, सत्तावन को, 1957 को, तभी इस किताब में लिख दी कि लोगों के भावनाओं को उत्तेजित किया जाता है और तुम्हारे तर्कों पर विजय प्राप्त किया जाता है। जब किसी के भावनाओं को उत्तेजित किया जाता है तब तुम्हारे तर्क, तुम्हारे विचार कितने भी अच्छे हो, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। तुम्हारे समस्या कितनी भी हो उसको कोई सुनता नहीं, सिर्फ तुम्हारे भावनाओं को वो उत्तेजित करते हैं। आज देश में देखो, आज मुस्लिम अल्पसंख्यक है, यहाँ का हिंदू बहुसंख्यक है, यहाँ के पूरे अधिकारी हिंदू है, यहाँ के पूरे शासनकर्ता हिंदू है, यहाँ का सारा जो जनता हिंदू है, मिलिट्री हिंदू है, सब कुछ रहने के बावजूद भी लोगों में इतना भावना, भावना लोगों की इतनी उत्तेजित की जाती है कि यहाँ पर हिंदू धर्म खतरे में है।
तुम हिंदू धर्म को नहीं बचाओगे तो हिंदू धर्म को खतरा है। इसलिए हिंदू धर्म को बचाने के लिए हिंदूवादी जो विचारधारा है उसको बढ़ाओ। हिंदुत्ववादी, कट्टर हिंदुत्ववादी जो विचारधारा है उसको बढ़ाने की आवश्यकता है, नहीं तो हिंदू धर्म खतरे में है। ये जो, जो यहाँ के जो हिंदू है उनको उत्तेजित किया जाता है, क्षत्रियों को उत्तेजित किया जाता है, क्षत्रियों को कि तुम क्षत्रिय हो। जैसे सेनापति ने यहाँ पे उत्तेजित किया सैनिकों को कि तुम क्षत्रिय हो, तुम सैनिक हो, तुम्हारा काम है युद्ध करना, समझौता करना तुम्हारा काम नहीं है। युद्ध करना तुम्हारा काम है, युद्ध भूमि पे मरना तुम्हारा काम है, लेकिन युद्ध न होते बचाना तुम्हारा काम नहीं। इस तरह से तुम्हारा क्षत्रिय होने के वजह से ऐसा यानी इतना उत्तेजित किया जा गया। एक तरफ राजा का पुत्र राजकुमार था, एक तरफ सेनापति था। देखो इसमें फर्क क्या था। एक तरफ राजकुमार था लेकिन एक तरफ सेनापति था। सेनापति का अधिकार किसके ऊपर था? सेना के ऊपर। जो भी सभी सैनिक शाक्य संघ के सदस्य थे उन पर उनका पूरा अधिकार से, सेनापति का था, क्योंकि वो सेना का प्रमुख था। और उसने इस तरह से बातें बताई लोगों को कि उनके मत की मन के ऊपर, उनके भावनाओं के ऊपर उन्होंने पूरी तरह से छाप डाल दी और उनको इतना उत्तेजित किया गया कि तुम क्षत्रिय हो, तुम्हारा काम ही है युद्ध करना। इस तरह से आज भी यहां पर उत्तेजित किया जाता है कि तुम्हारा ये फर्ज बनता है, इस देश को हिंदुस्तान बनाने का तुम्हारा फर्ज है, क्योंकि तुम हिंदू हो। मानवतावाद, इंसानियत, लोगों के साथ समझौता हो, लोगों के साथ भाव भाईचारा हो, सभी धर्म के लोग मिलजुल के रहे, ये बातें अलग हो जाती है। और हमारा देश खतरे में है, हमारा हिंदू खतरे में है, हमारा हिंदुस्तान खतरे में है, इस तरह से लोगों में भावना उत्तेजित, हमारे ईश्वर खतरे में है, हमारे परमेश्वर खत-, खतरे में है, इस तरह से भावनाओं को उत्तेजित किया जाता है।
ये बात Babasaheb Ambedkar ने, मैं जब मैंने ये किताब पढ़ा, और जैसे Buddhist Seminary में मैं बोर्ड पर पढ़ाता हूँ हर पेज, जब मैंने बोर्ड पर पढ़ाना शुरू किया तो मेरा भी पहले ऐसे ही था, मैं भी तो Buddha And Dhamma ग्रंथ ऐसे ही पढ़ता था, चलो फटाफट एक एक पांच पेजेस निकालो और पढ़ो। लेकिन जब मैंने Buddhist Seminary Buddha धम्म प्रशिक्षण केंद्र जो है बोधिसत्व डॉक्टर Babasaheb Ambedkar Buddhist Seminary, इसमें मैं, मैं जब मुख्य प्रशिक्षक करके जब मैंने the Buddha And His Dhamma ग्रंथ पढ़ाना शुरू किया, तब मैंने डिटेल से एक एक शब्द के ऊपर जब मैंने चिंतन किया, तब मुझे इतना एहसास हुआ, इतना हुआ कि Babasaheb Ambedkar ने हमें सब रास्ते बताए हैं, पूरे रास्ते बताए हैं, और इसका अध्ययन हमारे शत्रु कर रहा है। इसका the Buddha And His Dhamma का अध्ययन हमारा शत्रु कर रहा है, दुश्मन कर रहा है। और Babasaheb Ambedkar ने कितना इन लोगों को जागरूक किया, इस बात को हमारा दुश्मन समझ रहा है। लेकिन हम उतने गहराई से चिंतन नहीं करते, हम गहराई से इसको समझने की कोशिश नहीं करते। इसके लिए हम बाबा साहब के विजन को देखना जरूरी है। और मैं बहुत ही धन्यवाद करता हूँ, उनका दिलो जान से धन्यवाद मानता हूँ कि UCN Buddha जो टीम है, उनने मुझे the Buddha And His Dhamma इस ग्रंथ के पेज पे पेज के ऊपर पेज ऐसे सिखाने के लिए मुझे मौका दिया, लोगों तक पहुंचाने का मुझे मौका दिया। इसलिए मैं उनका, उनका बहुत ही मन से धन्यवाद करता हूं। तो इसमें ये बात उन्होंने Babasaheb Ambedkar ने पहले कही कि मन के भावना, लोगों के भावनाओं के ऊपर काम करो, उत्तेजित किया सेनापति ने। तो ये बात हमें दुश्मन को, ये बात दुश्मन को समझे कि लोगों के भावनाओं को अगर उत्तेजित करोगे, उसके सामने सत्य भी नहीं टिकेगा और उसके सामने कुछ भी नहीं टके, टिकेगा। तुम्हारा कितना भी अच्छा तर्क हो, ये टिक नहीं पाता, क्योंकि यहाँ के जो लोग हैं, कोई भी है, वो भावनावश हो जाता है जल्दी। उनके भावनाओं को ठेस पहुंची तो जल्दी उद्रेक करेगा वो। और इसी का फायदा आज भारत में इसी तरह से राजकारण किया जा रहा है। लोगों की उत्तेजना को, लोगों के भावनाओं को भड़काया जा रहा है।
इसके लिए हमें अपनी खुद की पॉलिसी बनाना पड़ेगा, इस प्रतिक्रांति को रोकना पड़ेगा और एक नई तरह से क्रांति करना पड़ेगा। अगर, अगर वर्तमान स्थिति में इस प्रतिक्रांति को हम रोक नहीं पाए तो हमें इसका और कुछ न कुछ भुगतना पड़ेगा। जैसे अभी के चुनाव में 2024 के चुनाव में जो इस देश में अभी इस असेंबली के चुनाव हुए 2024 में, संसद के चुनाव हुए, इस समय कांग्रेस और अन्य पार्टी ने एक भावनिक मुद्दा उठाया। पहले तो बेरोजगारी का उठाते थे, गरीबी का उठाते थे, लोगों की जो समस्याओं के उठाते थे, लेकिन आज इन्होंने वो भावनिक एक मुद्दा उछाला कि संविधान खतरे में है। संविधान खतरे में, अगर संविधान यहाँ का नष्ट हो गया तो तुम्हें फिर से गुलामगिरी होगी, तुम फिर से गुलाम बनेंगे। इस तरह का मुद्दा जो भावनिक मुद्दा है, जो लोगों को भावना को स्पर्श करने वाला मुद्दा है, ये मुद्दा उठाया गया, ये मुद्दा उठाया गया। इसलिए इस समय जो शेड्यूल कास्ट के लोग हैं, जो संविधान को मानते हैं, जो लोग संविधान नहीं बदलना चाहिए इसके लिए प्रयास करते हैं, कुछ लोग तो संविधान के ऊपर जीते हैं, उनका जीने का मुख्य आधार कुछ लोगों का इस देश का संविधान है। बड़े स्वाभिमान के साथ में कुछ लोग कहते हैं कि संविधान में हमें ये सुरक्षा प्रदान की गई, संविधान में हमें अधिकार दिए है, संविधान के वजह से हमें सुविधा प्राप्त होती है, संविधान के वजह से हमें रोजी मिलती है, संविधान के माध्यम से हमें उपजीविका मिलती है, संविधान के माध्यम से हमें मान सम्मान मिलता है, हमें स्वाभिमान मिलता है, हमें अभिव्यक्ति स्वतंत्र मिलता है, समता, स्वातंत्र, बंधुआ और न्याय, ये सब संविधान के वजह से मिलता है। अगर यही संविधान खतरे में है, इस संविधान को बदलने की कोशिश कर रहे हैं, तो जनता भी उत्तेजित हो गई और जनता भी उत्तेजित हो गई और फिर जो करना है वो जनता ने किया। इस तरह से हमें इस नीति को, ये नीति को समझने की कोशिश करना चाहिए। भावनिक मुद्दे कौन से हैं और जो वास्तविक गरीबी के लोगों के जीवन मरण के मुद्दे कौन से हैं। ये दो मुद्दों में हमें फर्क करना सीखना चाहिए, समझना चाहिए कि दोनों में फर्क है। एक से कुछ भावना भड़क भड़कते हैं, भावनिक मुद्दे होते हैं, और एक मुद्दे है कि तुम्हारे जीवन से संबंधित मुद्दे हैं। तो इस तरह से सिद्धार्थ गौतम कहते हैं कि मैंने प्रभाव डालने की कोशिश की, कई तर्क दिए, लेकिन उन्होंने उत्तेजित भावना के सामने मेरा कुछ भी चला नहीं, मेरा, मेरे को किसी ने सुना ही नहीं। उसके बाद में कहते हैं, but I hope you realize, realize how I have serve the situation from becoming worse. I have not given up the cause of truth and just, justice. In whatever the punishment for my stand, standing for truth and justice, I have succeeded in making its inflection personally to me. ये Babasaheb Ambedkar लिखते हैं कि इसमें सिद्धार्थ गौतम कहता है कि मैं आशा करता करता हूं कि मैंने, आपने अनुभव किया होगा, पिताजी को बताते हैं वो, कि मैंने किस प्रकार परिस्थिति को अधिक बिगड़ने से बचा लिया। ये भी बहुत ही एक अच्छा सेंटेंस है, जिसको कीवर्ड बोलते, की सेंटेंस, वीआईपी सेंटेंस है कि मैंने किस प्रकार परिस्थिति को अधिक बिगड़ने से बचा लिया। I have save the situation from becoming worse. इससे ऊपर भी हमें सीखने की आवश्यकता है। हमें ये बात सीखने की आवश्यकता है कि हमें किसी भी समय, किसी भी समय कहीं भी कोई भी क्षेत्र में हो, परिस्थिति इतनी बिगड़ने नहीं देना है। जो परिस्थिति तुम्हें तहस नहस कर देंगी, जो परिस्थिति तुम्हें पूरा सब नष्ट कर देंगी, ऐसी परिस्थिति के ऊपर भी हमें चिंतन करना चाहिए। वहां तक जब Tathagat Buddha ने कहा कि जीवन के एक अंत को नहीं देना है, देखना जाना है, तो कोई भी चीज को जब हम स्वीकार करते हैं, जब कोई भी चीज को हम देखते हैं, तो कोई भी चीज में अंत तक नहीं जाना चाहिए।
अंत तक बिल्कुल जब एक टोक लेंगे तुम, एक अंत लेंगे, जहां पे अति है वहां पे नुकसान होने वाला है, जहां पर अति है वहां पे नुकसान होने वाला है। इसलिए बुद्ध ने कहा कि दो अंत जीवन के कभी भी छोड़ना चाहिए, हमेशा मध्यम मार्ग से चलना, चलना चाहिए। मध्यम मार्ग से हमें हमेशा चलने की कोशिश करना चाहिए। तो यही बात यहाँ पर सिद्धार्थ ने कही कि किस प्रकार परिस्थिति अधिक बिगड़ने से बचा लिया, यानी मैंने अंतिम शोर तक नहीं जाने दिया, बीच में समझौता के पक्ष में उन्होंने काम किया। देखो, भाई भाई में झगड़ा होता है, बहन भाई में झगड़ा होता है, बहन बहन में झगड़ा होता है, परिवार में झगड़ा होता है, रिश्तेदारों में झगड़ा होता है। झगड़ा होता है, कलह होता है, लेकिन इस सेंटेंस का मतलब ये, इस वाक्य का मतलब ये है कि इतना मत करो कि परिस्थिति इतनी बिगड़ जाए कि वो हमारे आंग पर आए। झगड़े होते हैं, कलह होते हैं, लेकिन अति अति अंत तक मत जाइए। एक कुछ न कुछ मैत्री का धागा रखिए, मैत्री का धागा पूरा मत तोड़ना। झगड़ा होता है, झगड़ो, लेकिन इतना भी मत झगड़ो कि दोनों का नुकसान हो जाए, पूरे परिवार का नुकसान हो, रिश्तेदारों का नुकसान हो, समाज का नुकसान हो, इतना भी अंत तक मत जाइए। कहने का मतलब यही है कि बचा लो, बचाना है, परिस्थिति अधिक बिगड़ने से बचाना है हमें, चाहे परिवार की हो, समाज की हो, परिस्थिति अधिक बिगड़, बिगड़ना नहीं चाहिए। अगर परिस्थिति हाथ के बाहर निकल गई तो उससे हमारा नुकसान होगा। किसी के ऊपर गुस्सा करना है, गुस्सा करो, लेकिन इतना गुस्सा मत करो कि वो तुम्हारा घृणा करने लग जाए, तुम्हारे विरोध में जाए। और किसी का विरोध भी इतना मत करो। कभी-कभी कोई हमारे अच्छाई के लिए बात रखते हैं, अच्छा होना चाहिए। जैसे पिताजी बच्चों को सुधारने के लिए कभी-कभी थोड़ा गुस्सा करते हैं, लेकिन इनका ये मतलब नहीं कि वो आपका जीवन सुधारना चाहते, आपके जीवन को बिगड़ने से रोकना चाहते हैं।
ये सब बातें हमें समझने की आवश्यकता है। उसके बाद में सिद्धार्थ कहता है कि मैंने सत्य और न्याय के उद्देश्य को नहीं छोड़ा। इतना सब होने के बावजूद भी जो सत्य बाजू थी, नहीं तो कल पलट जाते लोग। आजकल लोग पलट जाते हैं, जिधर स्वार्थ मिला उधर चले जाते लोग। वो सत्य अलग रहता है, न्याय अलग रहता है। अपने स्वार्थ के लिए मुझे पैसा मिल रहा है, मुझे मान सम्मान मिल रहा है, मुझे पद मिल रहा है, प्रतिष्ठा मिल रही है। पद और प्रतिष्ठा मिलने के लिए लोग सत्य और न्याय को छोड़ देते हैं। इसलिए हमें सिद्धार्थ कहते हैं कि मैंने सत्य और न्याय को के उद्देश्य को नहीं छोड़ा। हमें सत्य और न्याय को छोड़ना नहीं है। सत्य और न्याय के लिए मैं अड़िग रहा, इतना भी हुआ लेकिन सत्य न्याय, न्याय के लिए मैं अड़िग रहा। सत्य और न्याय को मैं पराजित नहीं होने दिया, चाहे उसके लिए कोई भी दंड रहा हो, मैंने उस प्रहार को अपने ऊपर ले लिया। या उसके लिए कितना भी प्रहार मुझे दंडित करना पड़ा, दंडित होना पड़ा, तो भी मैंने सत्य और न्याय को बचाया मैंने, और सत्य और न्याय के उपलक्ष्य में मैंने काम किया। इस तरह से हमें सत्य और न्याय के आधार पर हमें संघर्ष करना है, चाहे कैसी भी परिस्थिति हो, लेकिन सत्य और न्याय को छोड़ना नहीं है। और आपस में जो परिस्थिति बिगड़ती है उसको अधिक बिगड़ने नहीं देना है। समझौता के पक्ष में हमेशा रहना है और Babasaheb Ambedkar का काम करना है। जब मैं कहीं भी देखता हूँ कि बाबा साहब, हमारे विरोधक भी बाबा साहब का नाम लेंगे, हमारे विरोधक भी बाबा साहब का फोटो रखेंगे, लेकिन Babasaheb Ambedkar के विचारों को नष्ट करना चाहते हैं। ये अभी वर्तमान स्थिति में ये खतरा हमारे ऊपर मंडरा रहा है। अपने लोग अपने कुछ स्वार्थ के लिए, अपने कुछ पद और प्रतिष्ठा के लिए लोग बाबा साहब को बाजू में हटा के रखना चाहते हैं। बाबा साहब का फोटो मत लगाओ विहार में। ऐसी परिस्थिति बहुत से जगह निर्माण हो रही है। हमें इस पे सतर्क रहने की जरूरत है और इस पे काम करने की आवश्यकता है कि महापुरुषों के विचारों को हम आगे बढ़ाने के लिए काम करें। इतना कह के मैं अपने शब्दों को विराम देता हूँ। नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत, जय संविधान।